बिसमिल्लारप्भानीरहीं, अस्सलाम अलेक।uमों दिसल्स मिया आपी दली। बात करेंगे लेवल ठेएं लेवींस लेवल और इनिविच्वीट्वल लेवल। और इनिविच्वाल लेवल की definisional से पहले हमें बालू P他們 होना चेही। are organized to gather to form an individual or organism मुकलिफ organ और organ system आपस में मिलते हैं आपस में मुनसम होते हैं और एक जानदार एक फर्द बनाते हैं एक individual बनाते हैं कहते हैं इन organism various organ and organ system are organized in such a way that all functions, processes and activities are coordinated कहते हैं जानदारों के अंदर organ और organ system इस तरह आपस में राप्ते में होते हैं coordinated होते हैं कि उनके तमाम अफाल, सर्गेर्मिया और अमाल एक दूसरे से राप्ते में होते हैं मिसाल के तोर पे कहता है for example like during continuous and heart exercise rate of respiration and heartbeat are increased and supply more oxygen and food to muscle which they needed for continuous work कहता है जब हम मुशक्कत वाला काम करते हैं ना सिर्फ हमारे दिल की दर्कन की रफ़तार तेद हो जाती है बलके respiration की रफ़तार भी तेद हो जाती है यह इसलिए होता है ताके हमारे मसल जो continuous heart काम करें उनको ज्यादा से ज्यादा oxygen मिले और ज्यादा से ज्यादा खुराक मिले जिसके उसको काम के वक्त उस वक्त सबसे ज़्यादा जरूरत होती है तो बॉड़ी का कोई भी process है involved हो रहा है function हो रहा है तो बॉड़ी के सारे organ मिलके उसको support कर रहे होते हैं उसको एक दूसरे के रापते में होते हैं सारे organ और organ system लाइक अभी example में बता रहे हैं कि जब हम स्वियर exercise करते हैं running कर रहे हैं तो ना सिर्फ हमारा heart rate तेज हो जाता है बलके हमारी सांस लेने के रफ़तार भी तेज हो जाती है ताकि ज्यादा से ज्यादा respiration के process को oxygen मिले और दिल ज्यादा से ज्यादा food supply करें और मस्वथ को काम करने में के problem now thanks so much